मोबाइल में प्ले स्टोर एप्लीकेशन को आप जैसे यहाँ पे ओपन करते हो तो देखो ओपन करने के बाद आपका ऐसे ही यहाँ पे स्ट्रक हो जाता है, आपका प्ले स्टोर जो है ओपन नहीं हो जाता है, आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। तो आप इस वीडियो को बस एंड तक देखते रहना। आज इस वीडियो में बताऊंगा कि दोस्तों आपका प्ले स्टोर ओपन नहीं हो रहा है तो कैसे इसको फिक्स करना है, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना। ऐसे में आपके पास चाहे कोई सा भी मोबाइल हो, रेडमी का हो या फिर Vivo, Oppo, Poco, Realme, Narzo, कोई सा भी फ़ोन हो ना, बस इस वीडियो को पूरा आखिर तक आपको एंड तक देखना होगा, तभी आपकी ये प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी और जो आपका प्ले स्टोर ओपन नहीं हो रहा है ये भी ओपन हो जाएगा। उसके लिए सबसे पहले आपको क्या काम करना है, आपको देखो अपनी मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है, ठीक है। आप मोबाइल की सेटिंग्स में जाने के बाद जो है ना आपको ऐप्स का ऑप्शन जो है इसको ढूंढ लेना है एंड यहाँ पे अपने ऐप्स के ऑप्शन को जो है ना ओपन करना है। अब देखो ऐप्स के ऑप्शंस को ओपन करने के बाद जो है ना यहाँ पे आपको एक ऑप्शंस मिलेगा जो कि ऐप मैनेजमेंट, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद आपको जो है ना यहाँ पे आपको बहुत सारी आपके जो जितने भी मोबाइल के एप्लीकेशन रहेंगे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। आपको यहाँ पे क्या करना होगा, आपको यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर को ढूंढ लेना है और गूगल प्ले स्टोर एप्लीकेशन को यहाँ से ओपन करना है। अगर आप ये सेटिंग में आप नहीं पहुँचते हो तो सिंपल सेटिंग बता देता हूँ उसके लिए, जिसको ये सेटिंग में नहीं जा पा रहे उनको नहीं मिल रहा है तो सिंपल है अपने प्ले स्टोर की आपको इस तरीके से लॉन्ग प्रेस करके रख देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक इन्फो का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे इसकी ऐप इन्फो में पहुँच जाओगे। उसके बाद यहाँ पे देखो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले देखो आपको यहाँ पे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज यूज़ या फिर डाटा यूज़, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा जो कि क्लियर डाटा। आपको सबसे पहले क्लियर कैच करना होगा अपने प्ले स्टोर एप्लीकेशन का एंड यहाँ पे उसके बाद क्लियर डाटा करना होगा। अब ये दो काम आपको सबसे पहले कर लेना है अपने गूगल प्ले स्टोर एप्लीकेशन का। उसके बाद यहाँ से आपको बंद करना है और यहाँ से आपको जो है ना सारी एप्लीकेशंस को यहाँ से हटा देना है। हटाने के बाद आपको क्या करना होगा, उसके बाद सिंपल सा एक मेथड है, आपको क्या करना होगा, अभी आपको यहाँ पे अपने प्ले स्टोर को यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करके फिर से इसकी ऐप इन्फो में जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इसका एक फोर स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, फोर स्टॉप्स कर देना है। अब फोर स्टॉप करने के बाद आपको यहाँ पर जो है बैक करना है एंड यहाँ से आपको जो है ये सेटिंग हटा देनी है एंड एक बार से अपने मोबाइल को चालू करके मतलब बंद करके चालू कर दो। उसके बाद प्ले स्टोर एप्लीकेशंस को ओपन कर दो। जैसे ही ओपन करोगे तो देखो आपके सामने आपके सामने यहाँ पे आपका प्ले स्टोर ऐप ओपन हो जाएगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि हमारा प्ले स्टोर एप्लीकेशन यहाँ पे अभी ओपन हो चुका है इस तरीके से एंड आपकी भी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी। अभी आप कोई भी एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर पाएंगे इस तरीके से। वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ये प्रॉब्लम फिक्स आपकी हो जाएगी। Thanks for watching the video.